प्रश्न नंबर पहला, आकृति में दो त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर समरूप हैं, इनकी भुजाओं की लंबाइयाँ सेंटीमीटर में अंकित हैं, एक्स और वाई ज्ञात कीजिए। ये दिया एक्स, ये दिया हुआ वाई, हमें यही ज्ञात करना है। तो क्या करें, समरूप, समरूप दिया है, इनके अनुपात बराबर होते हैं, इनके क्या होते हैं अनुपात बराबर होते हैं। तो सबसे पहले हम एक्स निकालते हैं। अगर एक्स निकालेंगे तो इसका जो लंब है तो पहले लंब लेंगे और बड़े वाले त्रिभुज का भी लंब लेंगे, अगर आधार लेंगे तो इसका भी आधार लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक्स निकालते हैं, तो एक्स का लंब कितना दिया हुआ है, ए सी, तो कर लेते हैं ए सी, ए सी बटे, और इसका लंब लेंगे बड़े वाले का, क्या है लंब, P P R, P R बराबर। अब ऐसी भुजा लेंगे जो हमको ज्ञात हो, जैसे आधार हमको ज्ञात है बी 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 आर और बी सी आर हमको ज्ञात है, तो ये भुजा लेंगे। तो बी सी, बी सी बराबर कितना है दो, और फिर क्या है क्यू आर, क्यू आर। अब इसका मान रख देते हैं, ए सी क्या है एक्स है, अब पी क्यू पी आर कितना है तीन है, अब बी सी कितना दिया है दो सेंटीमीटर, और क्यू आर कितना दिया है तीन सेंटीमीटर दिया है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, एक्स बराबर तीन उधर चला जाएगा, गुणे में चला जाएगा, दो बट्टे तीन गुणे तीन, तीन तीन कट गया, एक्स बराबर दो, ये हमारा एक्स का मान निकल गया। अब क्या कह रहा है कि वाई का मान ज्ञात कीजिए। अब वाई का मान लेते हैं, तो वाई का मान लेंगे तो कर्ण का लेंगे ना, जब इसका कर्ण लेंगे तो इसका भी कर्ण लेंगे, ठीक है। तो वाई का मान ज्ञात कर लीजिए, तो पी क्यू है, क्या है पी क्यू बटे ए बी, ए बी बराबर। अब हमें ऐसी भुजा लेंगे जो ज्ञात हो, जैसे क्यू आर ज्ञात है, इसके आधार ज्ञात है ना, तो हम यही लेंगे। तो क्या कौन सा लेंगे, क्यू आर, क्यू आर बटे बी सी। अब इस पर मान रख ले रख देते हैं, पी क्यू कितना है वाई, फिर ए बी कितना है, ए बी कितना है तीन है, क्यू आर कितना है तीन, और फिर बी सी कितना है दो। सॉल्व कर लेते हैं, वाई बराबर तीन गुणे में चले जाएगा, तीन बटे दो गुणे तीन, वाई बराबर तीन त्रिका नौ बटे दो। अब इसका जब भाग देंगे तो आएगा फोर पॉइंट फाइव, ये हमारा वाई का मान निकल गया और ये एक्स का मान निकल गया, ये हमारा आंसर। प्रश्न नंबर दूसरा, यदि किसी त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर में उनकी भुजाएं क्रमशः ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर पाँच सेंटीमीटर, सी ए बराबर चार सेंटीमीटर तथा पी क्यू बराबर सात सेंटीमीटर और पी आर बराबर छः सेंटीमीटर, क्यू आर आठ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज समरूप है या नहीं।
तो सबसे पहले हम देखते हैं ये ए बी सी दिया है, ठीक है। तो ए बी इसको मान लेते हैं ए बी, ए बी बराबर कितना दिया है तीन सेंटीमीटर बटे और क्या P Q R, P Q, P Q कितना दिया है सात बराबर। अब फिर बी सी, इसको मतलब बी सी ले लेते हैं, बी सी बराबर कितना दिया है पाँच, और क्यू आर कहाँ पे है क्यू आर, क्यू आर कितना है आठ सेंटीमीटर बराबर। अब ए सी, अब इसको सी ए ले लेते हैं, सी ए कितना दिया है चार सेंटीमीटर दिया है। अब आर पी या पी आर कितना दिया है छः सेंटीमीटर दिया है, ये हो गया। अब देखते हैं कि इसका अनुपात बराबर है या नहीं, ठीक है। तो काट देते हैं, दो दूनी चार, दो तीन छः, कितना है दो बट्टे तीन। अब इसका अनुपात बराबर नहीं है, अगर अनुपात बराबर होता तो हमारा क्या होता Samroop होता। हमारा आंसर यही है। प्रश्न नंबर तीसरा, चित्र में त्रिभुज A B C, A B C और P Q R, P Q R Samroop है। Samroop मतलब जो अनुपात बराबर होता है। त्रिभुज पी क्यू आर के शेष भुजाओं को ज्ञात कीजिए। जो ये पी क्यू आर है इसके भुजाओं को ज्ञात करना है। तो पी क्यू को पहले ज्ञात करते हैं। तो अगर इस भुजा को लेंगे तो बड़े वाले भुजा का वही लेंगे, अगर पी आर ज्ञात करेंगे तो ये भुजा लिए तो पी ए सी का वही भुजा लेंगे। तो सबसे पहले हम पी क्यू को ज्ञात करते हैं। पी क्यू, पी क्यू बटे अब ए बी लेंगे ना, ए बी कितना दिया दो बराबर, ऐसी भुजा लेंगे जो हमें ज्ञात हो, जैसे क्यू आर ज्ञात है और बी सी ज्ञात है। तो क्यू आर कितना है वन दशमलव पाँच और बी सी कितना दिया है तीन। इसको सॉल्व कर लेते हैं। पी क्यू बराबर एक दशमलव पाँच बटे तीन गुणे दो, ये हो गया। पी क्यू बराबर डेढ़ दूना तीन बटे तीन कट गया, पी क्यू बराबर एक आया। अब क्या ज्ञात करना है पी आर ज्ञात करना है। इस छोटे वाले भुजा को लेंगे तो ये ए बी ए सी इस बड़े वाले भुजा को लेंगे, ठीक है। तो क्या करते हैं पी आर, पी आर बटे ए सी कितना दिया है दो दशमलव आठ। अब ऐसे भुजा लेंगे जो हमें ज्ञात हो, जैसे क्यू आर ज्ञात है और बी सी ज्ञात है, तो क्यू आर कितना है एक दशमलव पाँच बटे तीन। तो पी आर बराबर इसको काट देते हैं, डेढ़ दूना तीन, दो आया, कितना आएगा दो दशमलव आठ बटे दो। तो पी आर बराबर तो दो दो चौक आठ, एक दशमलव चार। हमारा पी क्यू कितना आया? एक आया। पी आर कितना आया? चार आया। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर चौथा, त्रिभुज ए बी सी में एम एन बी सी के समांतर है। जो एम एन है बी सी के क्या है? समांतर है। कोण ए बी सी के शेष कोणों के माप बताइए, क्या त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए एम एन समरूप हैं? तो एम एन बी सी के समांतर है। अगर एम एन ये ये कितना है? तीस अंश। तो अगर एम एन समांतर है तो बी क्या होगा? तीस अंश होगा। ठीक है, यहाँ पे कितना होगा? बासठ अंश। क्यों? क्योंकि अठासी और तीस और बासठ कितना होता है? एक सौ अस्सी अंश होता है। ठीक है, तो क्या कह रहा है? एम एन बी सी के बराबर है। जब एम तीस अंश है तो बी तीस अंश होगा, एन बासठ अंश है तो सी क्या होगा? बासठ अंश, बासठ अंश होगा। क्यों? क्योंकि एम एन समांतर है। अब क्या कह रहा है कि शेष कोणों के माप ज्ञात की बताइए कि त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज एम एन समरूप है। तो कोण बी बराबर तीस अंश था, कोण बी क्या है? तीस अंश है। और कोण सी बराबर क्या है? सी बराबर है बासठ अंश, बासठ अंश है। अब क्या कह रहा है कि ए त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज एम एन बराबर है कि नहीं? ए एम एन और ए बी सी समरूप है कि नहीं समरूप है? तो कोण देखिए, कोण बी बराबर कोण बी बराबर कोण एम और फिर कोण सी बराबर कोण सी बराबर सी, कोण सी बराबर कोण एन। क्या करें? और कोण ए बराबर कोण ए कॉमन है, अतः अतः त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी और और त्रिभुज ए एम एन, त्रिभुज ए ए एम एन समरूप है। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर पांचवा, यदि यम तथा एन क्रमशः ए बी और ए सी भुजाओं के मध्य बिंदु हों तो भुजा बी सी और एम एन का अनुपात ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है? एम एन ए बी और ए सी भुजाओं के मध्य बिंदु बीच में है, तो बी सी और एम एन का अनुपात ज्ञात करना है। तो एम एन का अनुपात ज्ञात करना है तो सबसे पहले आधार, ये बी सी सबसे बड़ा आधार भुजा है और ये ये छोटा भुजा है, तो हम बी सी पहले लेंगे, बी सी बी सी लेंगे और फिर आधार का छोटा भुजा लेंगे एम एन, ये क्या है? एम एन है, एम एन बराबर क्या करें, अनुपात ज्ञात करना है। हम आधार की बड़ी भुजा लिए, अब इस इसकी बड़ी भुजा लेंगे हम, तो ए बी जैसे ये ये कितना एक है तो ये ये दोनों कितना होगा, ये मध्य बिंदु है ना, एक और एक दो हो जाएगा। अगर चार होता तो ये दो होता और ये दो होता, दो दो चार होता। तो सबसे पहले हम बड़ी भुजा लेंगे, कितना ए बी ए बी, अब इसकी छोटी भुजा लेंगे ए एम, ये कितना ए एम ए एम बराबर, अब इसका दो गुना है ना, देखिए इसका एक है और इसका एक है तो दो गुना है, तो दो गुणे ए एम बटे फिर A M A M A M cut गया, दो अनुपात एक, ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर छठवां, दो समांतर रेखाखंड ए बी और सी डी खींचिए। जैसे ये क्या है, समांतर रेखा लेते हैं, ए ये क्या है बी, और सी डी खींच लेते हैं, क्या हुआ सी और डी। अब क्या कह रहा है कि ए को डी से, ए को डी से और बी को सी से मिलाइए, बी को सी से मिलाइए। मान लीजिए कि वे एक दूसरे को ओ पर काट रहे हैं। क्या त्रिभुज ओ ए बी, ओ ए बी और त्रिभुज ओ डी सी समरूप हैं? हाँ हाँ समरूप हैं, समरूप हैं। प्रश्न नंबर सातवां, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर समरूप हैं, यदि हाँ तो कारण बताइए। त्रिभुज A B C, A B C और त्रिभुज पी क्यू आर समरूप हैं कि नहीं? देखिए ए बी, ए बी और पी क्यू, पी क्यू नहीं पी आर क्या है, बराबर है ना, बराबर है। तो A B, A B C, फिर क्या कहता है P Q, P R Q, देखिए पी आर क्यू और ए बी सी देखिए एक दूसरे पे बराबर है। तो क्या कह रहा है कि यदि हाँ तो कारण बताइए। हाँ ये समरूप है, समरूप है, कारण एक दूसरे पर, एक दूसरे पर एक सम है, सर्वांग सम है। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर आठवां, बीस मीटर बराबर एक सेंटीमीटर मानकर एक खेत का आकार दर्शाया गया है। चालीस मीटर एक सेंटीमीटर कर खेत का नया आकार अपनी अभ्यास पुस्तक पर दर्शाइए। ये बीस मीटर अब एक सेंटीमीटर दर्शाया गया, हमें चालीस मीटर पर दर्शाना है, तो इसका क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो हम कर लेते हैं, तो पाँच का आधा कितना होगा? दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और तेरह का आधा कितना होगा? छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और बारह का कितना से, से आधा होगा? छः सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर हो गया।